हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे थे आपका चैप्टर वन यानी अध्याय एक, मैटर इन आवर सराउंडिंग, यानी हमारे आसपास के पदार्थ। और अब तक हम पढ़ चुके हैं बच्चों स्टेट्स ऑफ मैटर के बारे में, यानी जो पदार्थ है उनकी अवस्थाओं के बारे में, उसे हम कैसे एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज कर सकते हैं, यानी कैसे हम एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तन कर सकते हैं टेम्परेचर और प्रेशर के द्वारा, यानी टेम्परेचर तापमान और दाब के द्वारा। तो चलिए बच्चों, आज देखते हैं कि आज के आपके चैप्टर में आपके लिए क्या खास है और कुछ जो नया है वो सीखने के लिए आपके लिए क्या खास है। चलिए बच्चों, शुरू करते हैं आज का चैप्टर। तो बच्चों, पिछली वीडियो में हमने देखा था कि हम कैसे टेम्परेचर यानी तापमान के द्वारा और प्रेशर यानी दबाव के द्वारा किसी भी स्टेट ऑफ मैटर में कन्वर्जन कर सकते हैं, यानी जो पदार्थ है उनकी अवस्थाओं में परिवर्तन कर सकते हैं। तो उसी को हम आज थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने वाले बच्चों, inter conversion of the three states of matter, यानी पदार्थ की तीन अवस्थाओं का परस्पर रूपांतरण। तो होता क्या है बच्चों, the state of matter are inner interconvertible, the state of matter can be change by changing the temperature और प्रेशर, यानी कि पदार्थ की अवस्थाएँ अंतर परिवर्तनीय होती हैं और तापमान या दबाव को बदलकर पदार्थ की अवस्थाओं में हम बदलाव कर सकते हैं बच्चों। तो शुरू करते हैं बच्चों, जरा देखना इसे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बच्चों ठोस से द्रव में परिवर्तन की, यानी सॉलिड से लिक्विड में, यानी ठोस से द्रव में परिवर्तन की। तो इसके लिए क्या करना पड़ता है बच्चों हमें, इसके लिए हमारे पास फ्यूज़न और सॉलिडिफिकेशन यानी संगलन और जमाना, ये दो तरीके हैं जिसके द्वारा हम कर सकते हैं। यानी कि क्या करेंगे, अगर हम सॉलिड को गर्म करेंगे तो लिक्विड में बदल जाएगा और लिक्विड को ठंडा करेंगे तो सॉलिड में बदल जाएगा बच्चों। फिर आती है बात लिक्विड से गैस की बच्चों, यानी ठोस से गैस की। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा बच्चों, लिक्विड को अगर गर्म करेंगे तो वो गैस में परिवर्तित हो जाएगा, यानी कि उसमें क्या होगा, उसमें भाप बनने लग जाएगी। और अगर गैस को एक जगह ठंडा करना शुरू करेंगे तो बच्चों, तो इसमें क्या होगा, ये लिक्विड बनना शुरू हो जाएगा, यानी कंडेंसेशन इसमें शुरू हो जाएगा बच्चों। अब बात आती है गैस से सॉलिड में, यानी कि गैस से सीधे द्रव अवस्था में परिवर्तन करने की। तो गैस से द्रव अवस्था में जब परिवर्तन, सॉरी, गैस से ठोस अवस्था में परिवर्तन जब होगा तो वो कैसा होगा बच्चों आपका, सब्लिमेशन वाला, यानी सीधे सॉलिड स्टेट से गैसियस स्टेट में कन्वर्जन और गैस से सॉलिड स्टेट में कन्वर्जन, जैसा कि हमने अमोनियम क्लोराइड के टाइम में पढ़ा था और जो कपूर है, साधारण कपूर जो आप घरों में इस्तेमाल करते हैं उसके टाइम में हमने पढ़ा था बच्चों। अब इसके कुछ बेसिक एग्जाम्पल हैं बच्चों, यानी by applying high pressure the particles of gas can be brought close together, यानी उच्च दबाव लगाने पर गैस के कणों को आपस में लाया जा सकता है। तो इससे क्या होगा बच्चों, जब गैस होगी उसे कणों को हम आपस में पास लाएंगे तो वो क्या होगा, गैस से लिक्विड या फिर द्रव्य अवस्था में बदल जाएगी और प्रेशर अप्लाई करने पर वो ठोस में या सॉलिड में बदल जाएगी। इसी तरीके से हम कह सकते हैं बच्चों कि solid carbon dioxide dry ice is change into carbon dioxide gas directly without changing into liquid when pressure is reduced to one atmospheric pressure. यानी कि अगर हम प्रेशर को वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक रिड्यूस कर दें, यानी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड सूखी बर्फ को एक वायुमंडलीय दाब तक दाब कम करने पर तरल में बदलने, बदले बिना सीधे कार्बन डाइऑक्साइड में बदला जा सकता है। अब बेसिक वे में बात आती है कि वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर या ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता क्या है बच्चों, तो जरा इसे समझ लेते हैं। तो बच्चों जरा बात कर लेते हैं अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर की या एटमॉस्फेयर की। तो atmospheric pressure ATM is a unit of measuring pressure exerted by the gas. The unit of pressure is Pascal PA. One atmospheric pressure is equal to 1.01 into 10 to the power 5 Pascal. The pressure of air in atmosphere is called atmospheric pressure. The pressure, atmospheric pressure at sea level is 1 atmosphere and is taken as the normal atmospheric pressure. यानी एटमॉस्फेयर एटीएम गैस के दाब के मापन की मात्रक है, दाब का मात-, एसआई मात्रक पास्कल है और एक एटमॉस्फेयर बराबर होता है किसके, 1.01 into ten to the power पाँच पास्कल। वायुमंडल में वायु का दबाव वायुमंडलीय दबाव कहलाता है और समुद्र की सतह पर वायुमंडल का दबाव एक एटमॉस्फेयर होता है और ये सामान्य ताप कहा जाता है या दाब कहा जाता है, सामान्य दाब कहा जाता है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो ये क्या है बच्चों हमारा, जो हम बात कर रहे थे एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर की, उसकी बात कर रहे हैं। और एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है, 1.01 into ten to the power five pascal हो गया बच्चों, ये इसकी वैल्यू है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या है बच्चों, अब है कि दस the states of matter that is solid, liquid and gas are determined by temperature and pressure. यानी इस प्रकार पदार्थ की अवस्थाएं अर्थात ठोस, तरल और गैस तापमान और दाब द्वारा निर्धारित की जाती हैं। तो इसमें एक वर्ड आया बच्चों अब आपका टेम्परेचर यानी तापमान। तो इसे भी जरा समझ लेते हैं कि ये कैसे काम करता है बच्चों।
तो यहाँ पे समझने वाली बात बच्चों ये है कि जो केल्विन है, Kelvin is the SI unit of temperature और zero degree Celsius is equal to two seventy three point one six Kelvin और for the convenience we can take zero degree Celsius is equal to two seventy three Kelvin after rounding of the decimal. To change the temperature or Kelvin scale to the Celsius scale, you have to subtract 273 from the given temperature and convert to a temperature on which Celsius scale to the Kelvin scale. You may add 273 to a given temperature if necessary. यानी तापमान के अंतर्राष्ट्रीय एसआई मात्रक केल्विन के है। जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर होता है टू दो सौ तिहत्तर दशमलव सोलह केल्विन। सुविधा के लिए हम दशमलव का पूर्णांक बनाकर जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर कर देते हैं कितना, दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन। तापमान का माप केल्विन से सेल्सियस में बदलने के लिए दिए हुए तापमान से दो सौ तिहत्तर घटाना चाहिए और सेल्सियस से केल्विन में बदलने के लिए दिए हुए तापमान में दो सौ तिहत्तर जोड़ देना चाहिए। यानी कि अब हमें क्या करना है, मान लीजिए आपके पास 12 डिग्री सेल्सियस है और इसे आपको केल्विन में बदलना है, तो आपको क्या करना है, 273 जमा 12, अगर आप इसे करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पे 582, यानी दो सौ पिचासी केल्विन आ जाएगा, जो कि आपका क्या है, केल्विन में कन्वर्ट हो गया 12 डिग्री सेल्सियस। लेकिन अगर आपको इसको कन्वर्ट करना है किसमें, 12 डिग्री सेल्सियस में, तो आपको इसे दो सौ तिहत्तर में से माइनस कर देना है और दो सौ तिहत्तर में से माइनस करती है आपके पास आ जाएगा 12 डिग्री और ये हो जाएगा आपका कन्वर्ट किसमें, डिग्री सेल्सियस में। तो ये बेसिक क्वेश्चन है बच्चों आपका, एक से दो नंबर का कई बार पूछ लिया जाता है, इसलिए इसे नोट कर लीजिए बच्चों। तो बच्चों इससे हमें क्या समझ में आता है कि जो सॉलिड स्टेट है उसे हम टेम्परेचर दे करके लिक्विड और ज़्यादा टेम्परेचर दे करके गैस में कन्वर्ट कर सकते हैं, और जैसे ही गैस को हम टेम्परेचर क्या करें, कम करना शुरू करें तो वो लिक्विड में बदलेगी, और लिक्विड से अगर और ज़्यादा कम कर दे तो क्या हो जाएगी, सॉलिड में हो जाएगी। दूसरा तरीका क्या है बच्चों, गैस को अगर हम प्रेशर दें तो वो क्या हो जाएगी, लिक्विड में कन्वर्ट होगी, लिक्विड से फिर और ज़्यादा प्रेशर डालने पर सॉलिड, और अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल दे तो गैस से सीधे सॉलिड में भी कन्वर्ट हो जाएगी, यानी गैस से सीधे ठोस में कन्वर्ट हो जाएगी बच्चों। तो बच्चों ये वाला पार्ट हो गया आपका वीडियो का कंप्लीट, और आज की क्लास भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.